जैसे ही शादियों का सीजन आता है, किसी ना किसी की शादी घर में निकल ही आती है। तो बस इस शादी में जाने के लिए हम लोग भी हो चुके थे तैयार और इसके बाद सीधा हम पहुंच गए रिंग सेरेमनी में। तो रिंग सेरेमनी में ये दूल्हा और दुल्हन है जो इस फंक्शन में सबसे ज़्यादा खूबसूरत दिख रहे हैं और इसके बाद बस ये लोग स्टेज पे जाने के लिए तैयार हैं। यहाँ पर हम लोगों ने इस तरीके से देखिए ये डेकोरेशन हुआ है, इसमें घड़े में जो आजकल स्मोक चल रहा है ये वो उस तरीके का फ्लेवर यहाँ पर डला हुआ था और इसी में से होकर इन लोगों को गुजरना है। तो धीरे धीरे जाएंगे, काफ़ी बढ़िया फोटो आते हैं, सारा जो माहौल है वो थोड़ा सा बढ़िया लगता है। तो ये मेरी जो मौसी सास हैं उनके बेटी के बेटे की शादी थी। तो बस हम लोग भी एंजॉय करने के लिए दिल्ली जा चुके थे मुंबई से। तो बस शादी में जाने के बाद इस तरीके से इन लोगों का स्वागत हुआ और ये लोग स्टेज की तरफ जा रहे हैं। वहाँ पर रिंग सेरेमनी का जो फंक्शन है पहले वो किया जाएगा और उसके बाद हमारे यहाँ पर लिया जाता है भात। उसके बाद नेक्स्ट फंक्शन यहीं पे होने वाला है सगाई। तो ये सारी चीज़ें आज ही होने वाली हैं। तो धीरे धीरे करके सारे फंक्शन आज ही ये किए जाएंगे। तो देखिए थोड़ा सा बस ये डेकोरेशन के बाद आप देखेंगे दूल्हा दुल्हन पहुंच जाएंगे स्टेज पे। और मैंने भी अपनी फ़ोटो क्लिक करना थोड़ा सा शुरू कर दिया, क्योंकि जब भी आप कहीं जाते हो तैयार होकर तो आपको भी अच्छा लगता है फ़ोटोज़ को क्लिक कराना। तो नेक्स्ट डे ये आज का दिन फिनिश हुआ, नेक्स्ट डे था हल्दी का। तो ये हल्दी के लिए हमारे यहाँ पर पीले कपड़े पहनते हैं और पीला ही पूरा डेकोरेशन होता है। तो ये पूरा डेकोरेशन हो गया है। हमारे यहाँ लड़के की शादी थी तो इसलिए दूल्हे की सारी जो मतलब हमारे यहाँ फंक्शंस होते हैं वो इधर इसी तरीके से होते हैं। तो बस ये जो गोल आपको दिख रहा है स्टेज पे, इसी में दूल्हे को बैठाया जाएगा और उसके बाद ये फंक्शन स्टार्ट होगा। अभी फंक्शन स्टार्ट होने में थोड़ा सा समय बाकी था तो मैंने भी अपने थोड़े से फोटोज़ ले लिए, क्योंकि जब भी मैं साड़ी वगैरह पीली पहनी तो अच्छा लगता है कि चलो थोड़ा सा फोटो सेशन खुद भी करा लो। तो ये कराने के बाद जो हमारे रिलेटिव्स थे उनसे भी फिर थोड़ा मिले, बातचीत की, जो मेरी ननद वगैरह है, क्योंकि ये मेरे हस्बैंड की तरफ शादी है तो सब मैं यहाँ पर सबसे छोटी बहू हूँ, मेरे से छोटी और कोई नहीं है। तो उसके बाद बस सबसे मिलना, पैर छूना और बातें करना, ये सब किया और थोड़े से फ़ोटो शूट हो गए। तो बस अब हल, हल्दी वाला जो है अब वो नेक के लिए हम तैयार हो जाएंगे। हमारे यहाँ पर इसमें हल्दी में डांस वगैरह ये सब चलता रहता है, तो बस उसी के लिए हम फटाफट से आ चुके हैं। अब बस इंतज़ार है कि ये लोग भी आ जाएं और हम फटाफट से सारा फंक्शन जो चलेगा वो शुरू कर दें। तो बस फोटो का सेशन इतना ही था। थोड़ी देर ये मेरी मामा जी हैं जो उनकी बेटी हैं, इसके, इनके साथ भी मेरी बहुत जमती है। तो बस हम लोग थोड़ी देर बैठे, बातें किया, उसके बाद थोड़े से दीदी के साथ फ़ोटो लिए। ये दीदी काफ़ी बातें करने में भी बढ़िया हैं और ये एमपी में रहती हैं। तो उसके बाद बस बातचीत करने के बाद आ गया हमारा दूल्हा। इसके बाद ये जिनकी बेटे की शादी है वो दीदी हैं ये। तो बस इनके बेटे की शादी थी। ये मेरी ननद लगती हैं रिश्ते में, मामी जो मेरी मौसी सास हैं उनकी बेटी हैं। तो बस उनके बेटे की शादी है। ये येलो जो साड़ी पहनी है ना दीदी ने, ये दीदी हैं। तो बस अब ये अपने बेटे को थोड़ा सा हल्दी वगैरह लगाएँगी और उसके बाद फिर सब लोग शुरू कर देंगे ये करना। हमारे यहाँ घास से ये बच्चे सारे मतलब सर से लेके पैर तक घास से ये कर, करा जाता है फ़ंक्शन। तो सब लोग बस ऐसे ही पैसे वैसे नौछावर करते हैं और साथ में थोड़ी देर डांस वांस करते हैं। तो इस तरह से दूल्हे को पूरा हल्दी तेल लग जाता है, चाहे दुल्हन हो वैसे ही होता है फ़ंक्शन। तो बस कुछ गाने चल रहे थे ट्रेडिशन, जो हमारे ट्रेडिशनल सॉन्ग्स होते हैं वो, और साथ में चल रहा था बैंड बाजा। तो बस सब लोग उसकी उस पर बढ़िया से डांस कर रहे थे और हमारे साथ ये फ़ंक्शन एंजॉय कर रहे थे। तो दीदी वगैरह सबने कर लिया। इसके बाद जब सबका हो गया, मैंने डांस भी कर लिया और उसके बाद फिर बस ये जो हमारा होता है ये भी मैंने शुरू कर दिया। और इसको भी करने के बाद हम फिर जब सब डांस हो गया, पैसे वैसे न्यौछावर हो गए, उसके बाद हमारा जो ये दूल्हा है फिर वो यहाँ से तब तक नहीं उसको हटना है जब तक कि सारे लोग ना कर लें इस ट्रेडिशन को। इसके बाद जब उसका हो जाएगा अच्छे से, तब हम यहाँ से दूसरे जो हमारा दूसरा फ़ंक्शन है उसके लिए करेंगे। तो इस फ़ंक्शन में सबने खूब मिलके एंजॉय किया, हमने भी एंजॉय किया, जितना डांस कर सकते थे, जितना एंजॉय कर सकते थे वो सब हो गया। यहाँ पर सारे जो हमारी मेरी दीदियाँ हैं, जो मौसी सास, जो मेरी मौसी जी थी, मौसी सास हैं, उनकी बेटी के जो बेट वो हैं रिश्तेदार या फिर ससुराल वाले, वो सब लोग भी आ गए और सबने अच्छे से कर दिया ये फ़ंक्शन। अब बस थोड़े से फ़ोटो क्लिक होने बाकी थे, ये भी कर दिए। इसके बाद बस अब हम उसको थोड़ा सा आशीर्वाद देंगे और इसके बाद आ गए शादी के लिए, मतलब नेक्स्ट डे थी शादी। तो शादी के लिए हम हॉल, दूसरे हॉल में आए थे। ये यहाँ पर घुड़चढ़ी वगैरह होने के बाद हम सीधा बारात जो आती है ना, बस बारात का स्वागत करने के लिए लड़की वाले अंदर थे, तो हम बाहर ही थोड़ा सा डांस वांस कर रहे थे और दूल्हा भी वहाँ पर बैठा हुआ था अपने घोड़ी पे। तो बस इसके बाद ये सब हो गया और हम अंदर की तरफ़ अब आ चुके हैं। अंदर आने के बाद थोड़े से पहले वही जैसे फ़ोटो क्लिक होते हैं, तो ये पूरा जो एरिया है बनारस का जो घाट है ये उस पे लगा हुआ था, वहाँ पे फ़ोटो ले लिया। बाहर का ये एरिया है, अब ये थोड़ा सा फ़ोटो के बाद आप देख सकते हैं पूरी डेकोरेशन काफ़ी बढ़िया तरीके से हुई थी। यहाँ फेरे वगैरह का मंडप बनाया था और हमने खाना वाना खाया, जयमाला को अटेंड किया। इसके बाद हम बस थोड़ी ही देर में वापस निकल चुके थे क्योंकि हमें वापस भी आना था। तो बस शादी जैसे ही हमारी यहाँ जयमाल वगैरह पड़ा, सारे काम हो गए तो हमने सुबह मॉर्निंग की ही हमारी फ़्लाइट थी। तो बस फटाफट से शादी को एंजॉय किया और नेक्स्ट डे के लिए रवाना हो गए। दीदियों से विदा ले लिया सबसे, सबको विदा करके और हम लोग भी बस आगे चल दिए।